नमस्कार बच्चों, आज हम Class 9 hindi की वर्कशीट नंबर 88 यानी कार्यपत्रक संख्या 88 को पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे। आज की इस वर्कशीट में हमें एक अपठित गद्यांश दिया गया। अपठित गद्यांश का अर्थ है वो गद्यांश जो हमारे पाठ्यक्रम का भाग नहीं है, वो गद्यांश जो हमने पहले नहीं पढ़ा है। हमें उस गद्यांश को अब पढ़ना है, पहले नहीं पढ़ा ना, तो इसीलिए अब पढ़ना है और उसको पढ़कर समझकर उस पर आधारित कुछ प्रश्नों को हल करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 88 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 88 रहेगा। हमारा विषय हिंदी है, जिसमें हम अपठित गद्यांश का अभ्यास करने वाले हैं। आज की दिनांक रहेगी 19 फरवरी 2021। जैसा कि हमें ईएमसी की वर्कशीट से पता चला है कि ये हमारी आज की वर्कशीट आपके इस सेशन की हिंदी की लास्ट वर्कशीट हो सकती है। संभावनाएं पूरी है कि आपकी लास्ट वर्कशीट है। हम पिछले 7 से 8 महीने से एक साथ हैं, साथ पढ़ने की कोशिश करें, साथ समझने की कोशिश करें, लेकिन ये वर्कशीट है वो ख़त्म हो रही है। हम साथ बने रहेंगे। जैसे ही आपकी वर्कशीट ओवर होगी उसके बाद हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ लेके आएंगे। पहले हम सोशल साइंस को कंप्लीट करने वाले हैं क्योंकि उसके कुछ चैप्टर्स रहते हैं। उसके बाद हम इंग्लिश, हिंदी, साइंस की भी बात करेंगे। टेंथ क्लास के लिए आपके चैप्टर्स, आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस सब कुछ पहले से ही रेडी है, यानी हमारा जो साथ है वो लंबा चलने वाला है। एटलीस्ट हम ट्वेल्थ तक तो साथ चलने वाले हैं। तो चलिए पहले हम अपठित गद्यांश को समझने की कोशिश करते हैं। आदर्श नागरिक से तात्पर्य होता है, यहाँ पर आइडियल सिटीजन की बात की गई। आदर्श नागरिक से तात्पर्य ऐसा देशवासी जिसका व्यवहार देश के तथा देशवासियों के हित में हो, उसे बोलते हैं आदर्श नागरिक। नागरिक एवं देश एक दूसरे से पूरी पूरी तरीके से जुड़े होते हैं। किसी देश के नागरिक ही उसका मान सम्मान बढ़ाते हैं या फिर घटाते हैं। नागरिकों से ही देश की पहचान बनती है। आदर्श नागरिक वह है जो अपने देश के सभी नियमों कानूनों का पूरी तरह पालन करता है, उसे कहते हैं हम आदर्श नागरिक। पूरी तरह से पालन करने का अर्थ क्या है? पूरी तरीके से पालन करने का अर्थ है वह कानून को धोखा देने की कोशिश ना करे। कानून सभी नागरिकों की सामूहिक इच्छा को ध्यान में रखते हुए बनाया जाता है। सभी जो नागरिक हैं उनको देखा जाता है कि उनके लिए क्या सही रहेगा, तो उस आधार पर कानून बनाए जाते हैं। अतः सभी नागरिकों को चाहिए कि वह अपने पर संयम रखते हुए उन नियमों को पूरी तरीके से पालन करें। यहाँ पर केवल कर्तव्य पालन या केवल अधिकार भोग दोनों ही गलत है। अगर हम केवल कर्तव्य का पालन करें, अधिकार नहीं प्राप्त करें तो भी गलत है। अगर हम अधिकारों का प्रयोग करें, कर्तव्य पालन नहीं करें तो भी गलत है। कर्तव्य का पालन करने वाला नागरिक श्रेष्ठ होता है, परंतु अधिकारों के प्रति सजग होना भी उसकी खूबी होती है। इसलिए हमें जो अधिकार दिए गए हैं संविधान के द्वारा, उनके प्रति हमें सजग होना चाहिए। नागरिकों को चाहिए कि वे देश से मिलने वाली सुविधाओं में नियमानुसार अपना हिस्सा मांगे, जो आपका अधिकार है।
उन्हें राज्य से मिलने वाली सहायता, सड़क, बिजली, पानी आदि की मूल सुविधा असुविधा के लिए सजग रहना चाहिए। इसके लिए समय समय पर अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। अगर उन्हें ये सुविधाएं नहीं मिल पा रही है तो इसका मतलब उन्हें उनके अधिकारों से वंचित किया जा रहा है। अच्छा नागरिक अपने गुण, धर्म, शक्ति, बुद्धि का विकास करके राज्य का गौरव, सम्मान बढ़ाता है। देश के प्रत्येक नागरिक को चाहिए कि वह अपनी शक्ति को ऊंचाइयों की ओर ले जाए, जिससे पूरे देश का नाम ऊंचा हो। तो ये हमने गद्यांश पढ़ा जिसमें हमने आदर्श या अच्छे नागरिक की बात की कि अच्छे नागरिक के क्या कर्तव्य होते हैं, अच्छा नागरिक कैसा होता है, कैसे वो कानूनों का पालन करता है। अब हम इस पर आधारित जो प्रश्न दिए गए उनको हम समझेंगे, हल करेंगे। आज की इस वर्कशीट में हमें टोटल फाइव पाँच प्रश्न दिए गए। पहला जो क्वेश्चन दिया गया, अच्छे नागरिक की क्या पहचान बताई गई है इस गद्यांश में? तो अच्छा नागरिक अपने गुण, धर्म, शक्ति और बुद्धि का विकास करके देश का गौरव, सम्मान बढ़ाता है। दूसरा जो प्रश्न दिया गया, सेकंड हमारा क्वेश्चन दिया गया, कर्तव्य पालन नागरिकों के लिए क्यों आवश्यक है? तो कर्तव्य पालन करने वाला नागरिक सर्वश्रेष्ठ श्रेष्ठ होता है, परंतु अपने अधिकारों के प्रति सजग होना भी उसकी खूबी होती है। यानी कि दो गुण होते हैं। पहला कि कर्तव्य पालन करने वाला नागरिक वो श्रेष्ठ होता है, इसमें कोई शक नहीं, परंतु वह अपने अधिकारों के प्रति भी सजग होता है, जागरूक होता है। उसके बाद तीसरा प्रश्न दिया गया, आदर्श नागरिक से क्या तात्पर्य है? यानी आदर्श नागरिक की बात की गई तो इसका क्या अर्थ है? तो ऐसा देशवासी जिसका व्यवहार देश के तथा देशवासियों के हित में हो, उसे आदर्श नागरिक कहा जाता है। उसके बाद चौथा प्रश्न दिया गया, चौथा हमारा प्रश्न रहेगा, आदर्श नागरिक के लिए नियमों का पालन करना क्यों आवश्यक है? तो आदर्श नागरिक के लिए नियमों का पालन करना क्यों आवश्यक है, ये हमें बताना है। कानून सभी नागरिकों की सामूहिक इच्छा को ध्यान में रखते हुए बनाए जाते हैं। जो भी कानून बनाए जाते हैं सबको देखा जाता है, ओके, उनके अनुसार बनाए जाते हैं। अतः नागरिकों को चाहिए कि वे उन नियमों का पूरी तरह पालन करें। इसलिए जो आदर्श नागरिक होगा तो उसे भी इन नियमों का पालन करना आवश्यक होगा। उसके बाद पांचवां प्रश्न दिया गया, जो इस वर्कशीट का, आपके सेशन का लास्ट क्वेश्चन हो सकता है। फिफ्थ जो हमारा क्वेश्चन दिया गया, नागरिकों से ही देश की पहचान बनती है। रेखांकित शब्द का विलोम शब्द लिखिए। तो यहाँ पे बनती है, इसका विलोम शब्द लिखना है। तो बनती का विलोम बिगड़ती भी हो सकता है, मिटती भी हो सकता है। पहचान बिगड़ती है, पहचान मिटती है, तो ये दोनों ही विलोम शब्द होते हैं बनती के। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ क्योंकि ये लास्ट वर्कशीट हो सकती है तो एक छोटा सा कमेंट भी जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.